हाई फ्रेंज मैं हूँ निपेट सा टीवी के विवादित शो में से एक बिग बॉस 13 में आई दिन दिल्चस्प मोड देखने को मिल रहे हैं बीते दिनों घर में जहां शेहनास गेल और सिधार्ट शुकला के बीच खटपट दिखी तो वहीं दूसरी तरफ रश्मी देशाई असीम रियास के साथ मिलकर गेम में आगे बढ़ने की प्लानिंग और प्लॉटिंग करती हुई नजर आई वहीं नॉमिनेशन टास्क से पहले रश्मी देशाई और माहिरा शर्मा के बीच खाने को लेकर बहस हो गई थी और पारस छाबडा के साथ साथ सिधार्ट शुकला ने भी इस लड़ाई को सुलजाना चाहा लेकिन किसी के भी कोशिश काम नहीं आई ऐसे में रश्मी देशाई और माहिरा शर्मा के बीच के लड़ाई खत्म होने का नाम नहीं ले रही बता दें नॉमिनेशन टास्क के दौरान तो रश्मी ने विशाल आदितिय सिंग और असीम रियास के साथ मिलकर माहिरा को खोब टारगेट किया और इसके बाद से चीजें और भी ज्यादा बिगड़ गई इस दौरान रश्मी और उनके दोस्तों ने ये बात सामने लानी चाही कि माहिरा इस शो में पारस के बिना जीरो है जुसके बाद माहिरा शर्मा का गुस्सा साथवे आसमान पर पहुँच गया और उन्होंने रश्मी को मूतोर जवाब देना शुरू कर दिया और उन्होंने रश्मी से कहा वो शो में अकेले कुछ करके दिखाएं क्यूंकि उन्हें किसी ना किसी की जरूरत पढ़ती ही रहती है इसके बाद ही माहिरा का ये बोल्ड अबतार देखकर लोगों ने ट्विटर पर उनकी तारीफ करने शुरू कर दी और उन्हें शेरनी तक बोल दिया तो चलिए दिखाते हैं आपको ऐसे ही कुछ ट्वीट्स एक यूजर ने लिखा माहिरा किल डिट टुडे माहिरा शर्मा हर वक्त सिधात शुकला के पीछे पड़े रहते हैं पहले पारस छाबडा चाहिए था फिर अरहान अब इसको आसिन चाहिए खुद कुछ कर ले रश्मी आंटी गो एंड वोट फॉर माहिरा वहीं दूसरे यूजर ने लिखा कि माहिरा डिस्ट्रॉइड रश्मी आंटी इसके बाद एक और यूजर ने माहिरा की तारीफ करते हुए कहा की माहिरा शर्मा वॉज्ज लाइट क्या थोया सबको सिंगलएड़ ली इसके बाद ही एक यूजर ने प्रश्मी की टीम को टार्गेट करते हुए लिखा। नॉमिनेटिड है लेकिन वोटिंग ट्रेंड्स के हिसाब से वो तीसरे नमबर बर हैं और इस बार वो बच्चती हुई नज़र आ रही है वसे आपको क्या लगता है माहिरा और रश्मी के लड़ाई में कौन सही था कौन गलत हमें कमेंट करके जरूर बताएं और बिग बॉस से जड़ी खबरों को जानने के लिए इंसाइड न्यूस के साथ बने रही है